हेलो दोस्तों, आज हम अपनी class six RD Sharma exercise 5.4 का पार्ट टू करेंगे और यहाँ हमारा चैप्टर फाइव जो वो कंप्लीट हो जाता है इस एक्सरसाइज के बाद। नाइन क्वेश्चन जो हमने इससे पहले वाले वीडियो में कंप्लीट कर लिए हैं, तो ये हमारा टेंथ क्वेश्चन है। अब टेंथ क्वेश्चन में क्या कहता है, कैलकुलेट द सम. सम निकालना हमें किसका, five plus minus five plus five plus minus five, यानी एक बार फाइव आ रहा है, एक बार माइनस फाइव आ रहा है, इनका सम। अब दो पार्ट इसमें, फर्स्ट क्या है, if the number of term is ten, यानी कि ये टेन टाइम्स लिखे गए हैं, टेन बार लिखे गए हैं, तो हम इसको कैसे टेन बार लिखेंगे। सबसे पहले तो हम इनको टेन बार लिख ही लेते हैं, तो हम ऐसे लिखेंगे फाइव प्लस फाइव। अभी देखो प्लस माइनस, या मैं एक बार बता रही हूँ, देखो प्लस माइनस यहाँ पर माइनस ही होएगा। अभी देखो यहाँ प्लस है, यहाँ देखो प्लस माइनस, यहाँ माइनस ही बनेगा ना। तो इस तरह से मैं पहले टेन टाइम लिख देती हूँ, one two three four five six seven, sorry eight nine ten, ठीक है। तो ये हमने पहले ही सब माइनस, जो यहाँ पर प्लस माइनस वाला साइन यहाँ पे भी क्या बन जाएगा, माइनस ही बनेगा बाद में। तो हमने पहले ही प्लस माइनस कर लिया। अब ये देखो फाइव फाइव में से फाइव गया ज़ीरो, फाइव फाइव में से फाइव गया ज़ीरो, इस फाइव में से ये फाइव गया ज़ीरो, हम इनको कैंसिल करते जाएंगे जो जो ज़ीरो होएगा, ठीक है। फाइव में से फाइव गया ज़ीरो, फाइव में से फाइव गया ज़ीरो, फाइव में से फाइव गया ज़ीरो, फाइव में से फाइव गया ये भी ज़ीरो, फाइव में से फाइव गया ये भी ज़ीरो, तो इनका सम कितना बना, ज़ीरो, ठीक है। तो इन टेन टर्म्स का सम हमारे पास ज़ीरो बन गया। अब सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है, if the number of term is eleven, अगर ये इलेवन टाइम लिखे जाते तो क्या होता है। तो हम पहले इनको इलेवन बार लिख लेते हैं, five minus five plus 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 five. तो ये हमने इलेवन टाइम लिख लिया। अब इनको भी सेम ऐसे ही, ये देखो फाइव में से फाइव गया, यहाँ ज़ीरो हो गया, फाइव में से फाइव गया ज़ीरो, फाइव में से फाइव गया ज़ीरो, फाइव में से फाइव गया ये भी ज़ीरो, फाइव में से फाइव गया ये भी ज़ीरो, ठीक है। ये मैं आपको समझाने के लिए काट रही हूँ, आप ऐसे मत काटना, ठीक है, ऐसे ही छोड़ देना, आप काटना मत। तो अब हमारे पास बचा है क्या, सिर्फ फाइव बचा है, इसके अलावा कुछ बचा ही नहीं। तो हमारा इसमें भी आंसर क्या आ गया, फाइव, ठीक है। तो इन सब का सम क्या हुआ हमारे पास, फाइव। तो ये था हमारा टेंथ क्वेश्चन। अब इलेवन देखो, replace star by greater than और less than in each of the following to make the statement true. अब हमें स्टार की जगह ये लगाना है। देखो स्टार की जगह मैंने सिर्फ डॉट डाला हुआ है, यहाँ भी, इसमें भी, यहाँ भी और यहाँ भी, ठीक है। या जहाँ जहाँ डॉट डाला हुआ है ना, यहाँ पर स्टार लगा हुआ था, ठीक है। तो फर्स्ट देखो ये क्या है, Minus six plus minus minus nine, यहाँ क्या आएगा? Minus six minus minus plus nine, ठीक है। ये तो क्या हो जाएगा, नाइन में से सिक्स जाएंगे। अभी देखो यहाँ, यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, क्या हो जाएगा दोनों में माइनस, तो माइनस नाइन में से सिक्स जाएगा, कितना आएगा थ्री, ठीक है। ये प्लस का नंबर आएगा क्योंकि ये प्लस का ही नाइन था। अभी देखो माइनस माइनस दोनों जगह तो ये हो जाएंगे प्लस, नाइन और सिक्स कितना हो गया फिफ्टीन, लेकिन माइनस का साइन क्योंकि दोनों माइनस के थे इसलिए माइनस का। अब बताओ थ्री बड़ा है या फिफ्टीन बड़ा है, वो भी माइनस का, तो माइनस का नंबर बड़ा नहीं होता, प्लस का होता। तो यहाँ पर कौन सा साइन लग जाएगा, ये वाला। अब ऐसे ये है, ये देखो minus twelve minus minus plus twelve, इधर देखो minus twelve minus plus minus twelve, इधर क्या हो गया माइनस, ये देखो प्लस के ट्वेल्व माइनस के twelve zero minus minus twenty four. अब ज़ीरो बड़ा या माइनस, तो ज़ीरो और नेगेटिव नंबर में से ज़ीरो बड़ा होता है, यहाँ ये लग जाएगा साइन, ठीक है। ऐसे ये minus twenty minus minus plus twenty, यहाँ क्या बनेगा हमारा ज़ीरो बन जाएगा, माइनस हो जाएंगे आपस में। यहाँ सिक्सटी फाइव में से माइनस करेंगे तो समथिंग माइनस का नंबर आएगा हमारे पास फोर्टी फाइव, ये माइनस वाला नंबर क्या हो गया फिर से छोटा, तो यहाँ भी यही वाला साइन। अब ये देखो यहाँ पर twenty eight minus minus plus ten, इधर देखो sixteen minus minus plus seventy six, अब ये देखो twenty eight plus ten thirty eight, अब ये सेवेंटी सिक्स में से इसको माइनस करेंगे हम, कितना आएगा हमारे पास फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है। तो फिफ्टी बड़ा है थर्टी एट, तो फिफ्टी बड़ा है। जब दोनों पॉजिटिव नंबर हो तो जो बड़ा होता है वही बड़ा होता है, ठीक है। तो ये था हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन। अब ये देखो twelve question, if triangle is an operation on integers such that A triangle B is minus A plus B minus minus two for all integers A and B, find the value of. इसने क्या बोला है, इसने बोला है कि अगर कोई भी हमें जो नंबर दिए हुए ना, जैसे ये चार हमें पार्ट दिए हुए, इनमें क्या करना है, जो ट्रायंगल है उससे पहले वाला जो नंबर होगा वो हमारे पास ए है और जो ट्रायंगल से बाद वाला नंबर है वो बी है, ठीक है। तो हमें उनको इस, इस फॉर्मूले के अंदर जो ये दिया हुआ है ना ये ऑपरेशन, इसके अंदर पुट कर देना और कुछ भी नहीं करना है इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो कैसे करेंगे हम, जैसे यही वाला है, अभी देखो ए ये है तो ए की जगह क्या है माइनस ए है, तो माइनस फोर प्लस बी क्या है हमारे पास थ्री। अब ये जो है ये हमने एज it is लिख देना है, ठीक है। Minus four plus three minus minus plus two, ठीक है। हमें पता है ना ब्रैकेट के बाहर माइनस हो और अंदर माइनस हो तो वो क्या हो जाएगा प्लस। अब ये देखो माइनस फोर थ्री और टू दोनों प्लस के ना, इनको प्लस कर देंगे फाइव हो जाएगा। अब देखो यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो फाइव में से फोर गया वन, फाइव पॉजिटिव नंबर बड़ा था इसलिए हमारे पास वन कैसा आएगा पॉजिटिव। ये सेकंड पार्ट है। अभी देखो वापस से इसी फॉर्मूले में पुट करेंगे तो हम क्या, आ, क्या आएगा हमारे पास, पहले हम ये लिख ले, लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो, put minus two minus three in minus A plus B minus minus two, ठीक है। इस फॉर्मूले में आप रखना, लिखना चाहते हो लिख दो, अदरवाइज सीधा भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो माइनस टू माइनस ए की जगह, तो माइनस ये जो माइनस है ना ये तो ये हो गया, और ये जो इसके साथ माइनस दिया हुआ ना इसको हम अलग से भी लिखेंगे, इसके साथ माइनस आएगा, ठीक है। फिर प्लस का साइन बी, बी क्या क्या है, माइनस थ्री है, ठीक है। ये माइनस तो इनके साथ वाला है ए का, इसके अलावा जो माइनस बच गया वो तो मैं साथ लिखना है। अब ये भी हम लिखेंगे माइनस माइनस टू, ये क्या हो गया, माइनस माइनस प्लस, आगे निशान नहीं लगता, plus minus minus, minus minus plus. तो ये देखो ये भी प्लस का है और ये भी प्लस का है, टू और टू फोर माइनस थ्री क्या आ गया वन, ठीक है। तो ऐसे ये दोनों पार्ट हम कर लेंगे। तो सेम हमारे दोनों पार्ट हम इनको भी ऐसे ही सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पर ये माइनस प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, ठीक है। तो इन दोनों क्या प्रैक्टिस करना। अब थर्टींथ क्वेश्चन क्या कहता है, if A and B are two integers, ठीक है, such that A is the predecessor of B, find the value of A minus B. अब यहाँ देखो इसने क्या बोला कि ए और बी दो नंबर हैं और ए जो है ना वो बी का प्रीडेसर है, यानी कि पहले ए आया है और उसके बाद बी आया है, ठीक है। अब जैसे हम ले सकते हैं कोई भी एग्जांपल दो या तीन, ठीक है, कि पहले जो है वो दो आया फिर तीन आया, तो दो जो है वो तीन का क्या हो गया प्रीडेसर, यानी तीन से पहले जो नंबर आता है, ठीक है, तीन से पहले जो आया वही उसका प्रीडेसर है, तो बी से जो पहले आएगा वही। तो अगर मैं तीन को ऐसे लिख सकती हूँ ना, two plus one is equal to three, two plus one करेंगे तो थ्री हो जाएगा ना, तो मैं ऐसे लिख सकती हूँ ना ए को बी की ए प्लस वन क्या हो जाएगा हमारे पास बी, ठीक है। तो ये हमें ध्यान रखना है, क्या क्या ध्यान रखना है, if A is predecessor of B, अगर ए जो वो प्रीडेसर है बी का, तो ए प्लस वन क्या हो जाएगा बी के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अब इसने क्या बोला है ए माइनस बी, हमें ए माइनस बी की वैल्यू निकालनी है। ये कैसे आएगी, तो ए की जगह, अब ये देखो बी की किसके इक्वल है ए प्लस वन, तो हम बी की जगह अगर ये रख दे तो ये ऐसा नहीं हो जाएगा A minus A plus one, ठीक है। हमने क्या किया कि देखो ये हमें बी की वैल्यू हमें पता है कि बी किसके इक्वल है ए प्लस वन, तो बी की जगह हम क्या रख सकते हैं ए प्लस वन रख सकते हैं ना, कोई दिक्कत तो नहीं है क्योंकि ये भी सेम है ये भी सेम है। तो अब हमें क्या पता है, ये देखो ए ये माइनस है, यहाँ पर कोई साइन नहीं है मतलब यहाँ प्लस है, तो प्लस माइनस क्या हो जाता है माइनस ए, ठीक है। इस माइनस की इससे भी मल्टीप्लाई होगी और इस माइनस की इससे भी, यहाँ देखो यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस है, तो यहाँ और प्लस और यहाँ माइनस क्या होता है माइनस वन, ठीक है। अब ये देखो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ए से ए कैंसिल हो गया, आंसर क्या बचा माइनस वन, ये हमारा आंसर है, ठीक है। तो ये हमारा थर्टींथ क्वेश्चन था।
अब फोर्टीन क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, if A and B are two integers, अगर ए और बी दो इंटीजर्स हैं, ठीक है, such that A is successor of B. अब ए जो है वो बी का सक्सेसर है, यानी अब बी पहले आ रहा है और ए बाद में आ रहा है। सक्सेसर का मतलब होता है बाद में आने वाला नंबर, ठीक है, यानी कि जैसे अब की बार बी क्या है हमारे पास, बी तो है थ्री और ए क्या हमारे पास फोर है, टू नहीं है इस बार, ठीक है। तो ये हमने मान लिया है, वैसे ये कहीं भी लिखना मत, आपको समझाने के लिए बताया कि क्या होता है सक्सेसर। सक्सेसर का मतलब होता है एक अगला नंबर उससे। Find the value of A minus B. तो अब, अब हमें ये पता है कि बी अगर इसके बाद आ रहा है तो अब की बार क्या होएगा, बी प्लस वन क्या होएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, ए माइनस बी की, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, put A is equal to B plus one, कि ए की वैल्यू बी प्लस वन होती है, हम किसमें पुट करेंगे, इन ए माइनस बी, ठीक है। अब ए की जगह हम रख सकते हैं ना बी प्लस वन, तो हम क्या करेंगे, बी प्लस वन रख दिया ए की जगह, और माइनस बी जो था वो हमारा क्वेश्चन में था। अब देखो ये प्लस का बी और माइनस का बी तो आपस में कैंसिल हो गए, हमारे पास क्या बचा आंसर, वन। तो ये हमारा क्या है आंसर, ठीक है। ये हमारा फोर्टीन्थ क्वेश्चन था। अब फिफ्टींथ देखो, विच स्टेटमेंट आर ट्रू, मतलब हमें ट्रू और फॉल्स बताने हैं आपकी बार। ये देखो यहाँ क्या है, माइनस थर्टीन, और इसने बोला कि ग्रेटर होगा किससे, ये देखो ये तो हो रहा है माइनस थर्टीन, ये क्या है minus eight, minus minus plus two, eight में से टू गया, माइनस सिक्स हो रहा है ये तो, है ना। तो ये माइनस थर्टीन, ये माइनस सिक्स, तो ये वाला बड़ा है और इसने बोला कि ये वाला बड़ा है, तो ये हमारे पास क्या होगी स्टेटमेंट, फॉल्स। ऐसे यहाँ पर है, ठीक है। ये देखो ये माइनस फोर है, minus four plus minus two, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, यानी माइनस फोर माइनस टू क्या हो जाएगा माइनस सिक्स हो जाएगा, और ये टू, तो क्या टू माइनस सिक्स से बड़ा है, तो बिल्कुल बड़ा है, तो ये हो गया हमारे पास ट्रू, ठीक है। थर्ड क्या कहता है, negative of a negative number is positive, कि किसी नेगेटिव नंबर का नेगेटिव पॉजिटिव होता है, तो ये बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। कैसे देखो, जैसे मान लो मैंने कोई नंबर लिया नेगेटिव माइनस थ्री, ठीक है, अगर मैं इसका भी नेगेटिव कर दूँ, इसका नेगेटिव कर दूँ, यानी एक और माइनस इसके आगे आ जाएगी, तो ये क्या बन जाएगा माइनस माइनस प्लस का थ्री, तो ये कैसा नंबर है, पॉजिटिव नंबर है, और ये इसने बोला है, तो ये ट्रू हो गया। आगे कहता है if A and B are two integer, अगर ए और बी दो इंटीजर हैं इस तरह से कि ए बी से बड़ा है, ठीक है, तो ए माइनस बी हमेशा पॉजिटिव इंटीजर होएगा, तो ये भी क्या हमारे पास ट्रू है। क्यों? क्योंकि मान लो ए और बी जो है, जैसे मान लिया ए मान लिया हमने फोर और बी मान लिया हमने थ्री, ठीक है, तो अब फोर में से थ्री अगर हम माइनस करेंगे तो ये क्या हो जाएगा वन, ये पॉजिटिव नंबर है। नेगेटिव में मान लिया अगर एक थ्री मान लिया माइनस का थ्री, एक मान लिया माइनस का फोर, अब माइनस का थ्री जो वो बड़ा होता है तो माइनस के थ्री में से माइनस का फोर माइनस करेंगे तो भी हमारे पास वन ही आएगा। ये देखो माइनस थ्री माइनस माइनस का फोर, यहाँ minus three minus minus plus four, अब ये क्या हो जाएगा, फोर में से थ्री गया वन, तो यहाँ भी क्या आ रहा है, पॉजिटिव नंबर, तो ये ट्रू है, ठीक है। Difference of two integer is an integer, कि दो इंटीजर में से माइनस करेंगे तो कोई इंटीजर ही आएगा, तो बिल्कुल ट्रू है। किसी दो नंबर में से कोई भी दो नंबर, मान लो सिक्स में से सेवन माइनस करा, माइनस वन, ये भी क्या हमारे पास इंटीजर है। सेवन में से सिक्स माइनस करा वन, ये भी क्या हमारे पास इंटीजर है, तो इंटीजर ही आएगा ना लास्ट में, तो ये हमारे पास है ट्रू। ये कहता है additive inverse of a negative is also negative, तो नेगेटिव का additive inverse नेगेटिव नहीं होता, पॉजिटिव होता है, तो ये हमारे पास क्या है, फॉल्स, ठीक है। क्योंकि मान लो नेगेटिव नंबर है माइनस थ्री, तो इसमें ऐसा क्या ऐड करेंगे हम कि ज़ीरो आ जाए, तो माइनस थ्री तो ऐड कर नहीं सकते, नेगेटिव नंबर तो ऐड कर नहीं सकते ना, तो पॉजिटिव नंबर ऐड करेंगे, लेकिन इसने बोला कि नहीं नेगेटिव नंबर होगा, तो वो क्या आएगा, फॉल्स। ये देखो additive inverse of a positive integer is negative, कि पॉजिटिव इंटीजर का अपोजिट जो होता है वो नेगेटिव होता है, तो ये बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। जैसे थ्री है, थ्री का अपोजिट क्या आएगा, माइनस थ्री, तभी तो ज़ीरो आएगी, ठीक है। ये हो गया हमारे ट्रू फॉल्स। एक और बचता है आई थिंक, ये देखो लास्ट वाला, additive inverse of a negative integer is positive, ये है ट्रू, कि नेगेटिव इंटीजर का अपोजिट क्या आएगा, पॉजिटिव होएगा। अभी हमने एग्जांपल लिया था ना माइनस थ्री, माइनस थ्री में क्या जोड़ेंगे ऐसा कि ज़ीरो आए, तो वो थ्री ही जोड़ेंगे। ये क्या है, पॉजिटिव नंबर है, और ये इसने बोला कि पॉजिटिव नंबर ही होगा, तो पॉजिटिव ही होगा, ट्रू है ये। अब फिल इन द ब्लैंक्स हैं, minus seven plus zero, minus seven में क्या जोड़े कि ज़ीरो हो जाए, seven. Twenty nine plus zero, twenty nine में क्या जोड़े कि ज़ीरो हो जाए, माइनस ट्वेंटी नाइन, ठीक है। One thirty two plus minus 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 हो गया यहाँ पर वन थर्टी टू, अब वन थर्टी टू में से वन थर्टी टू माइनस गया ज़ीरो, ठीक है। अब ये देखो यहाँ पर ना तो ज़ीरो आ रहा है कहीं ना है, ऐसा कुछ दिख रहा है, तो इसमें क्या करेंगे हम, ऐसे क्वेश्चन जब भी आए ना तो हम क्या करते हैं, जो ये फिलअप होता है ना इसको एज इट इज़ रख लेते हैं, इसको भी एज इट इज़ रख लेते हैं, इधर फिलअप के अलावा जो भी रिमेनिंग है उसको उधर ले जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये नेगेटिव है ना, माइनस है ना, तो उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस का नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, थर्टी सिक्स। अब ये जो थर्टी सिक्स है ये क्या आएगा इस ब्लैंक के अंदर, यानी यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, थर्टी सिक्स। ये देखो अब इसमें यहाँ पर भी सेम करेंगे हम, ये ब्लैंक रखा, ये एज इट इज़, ये माइनस का था, उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस का, वन टू फाइव सिक्स, ठीक है। अब ये देखो माइनस प्लस माइनस होएगा, यानी इसमें से ये वाला नंबर माइनस कर देंगे, माइनस करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा ये वाला, ठीक है। और ये हमारा क्या आएगा, इस फिल इन द ब्लैंक में आ जाएगा, ठीक है। इसमें भी सेम ऐसे ही करेंगे, ये ऐसे ही रख दिया, ये ऐसे, ये जो ना इसको नहीं छेड़ना, ये बिल्कुल ऐसे ही रखना है जैसे दिया हुआ है। ये नेगेटिव है ना, इधर माइनस है ना, उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस, तो हम इसको प्लस कर देंगे इधर। अब ये देखो माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, इस नंबर में से ये माइनस हो जाएगा, तो आंसर क्या आएगा थ्री थ्री ज़ीरो फाइव। क्योंकि ये माइनस वाला बड़ा था तो इधर भी माइनस क्या आ जाएगी, आंसर में भी माइनस आ जाएगी। ये आएगा हमारा फिलअप में आंसर, ठीक है। तो ये थी हमारे 5.4 जो कंप्लीट हो गई है। अब हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, chapter number six next video में। तब तक के लिए आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको कोई भी पार्ट समझ नहीं आता है तो कमेंट कीजिए।